Hello friends, Radhe Radhe, welcome to my channel Sakhi crochet. आज देखिए मैंने ये 4 और 5 नंबर kanhaji की ड्रेस बनाई है। ये kanhaji की सर्दियों की ड्रेस है और इसे मैंने वूल से बनाया है। इस ड्रेस को बनाने के लिए पहले मैंने 4 और 5 नंबर kanhaji की चोली बना लेंगे और उसके बाद ये घेरा स्टार्ट करेंगे। 4 और 5 नंबर kanhaji की चोली के एंड में हमारे पास 25 डबल क्रोशिया मिलती हैं और घेरे के लिए हम 24 डबल क्रोशिया को यूज़ करती हैं। 4 और 5 नंबर kanhaji की चोली का वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, वहाँ से देखकर आप इसको बना सकती हैं और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से देखकर भी आप इसको बना सकती हैं। चोली के एंड में 25 डबल क्रोशिया होती हैं, लेकिन घेरे के लिए हम 24 डबल क्रोशिया यूज़ करती हैं। और ये घेरा जो मैंने बनाया है ये फ्रंट पोस्ट का घेरा बनाया है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट ड्रेस बनकर तैयार हुई है। देखिए किसी भी तरह का ड्रेस में कोई भी झोल नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट शेप में इसका घेरा बनकर रेडी हुआ है। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने 14 नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करती हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें और ऑल पे ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखकर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो आइए स्टार्ट करती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, 5 नंबर kanhaji की चोली मैंने बनाई हुई है। इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से देखकर आप इसको बना लें। इस चोली में मैंने 1, 2, 3, 4 और 5 टोटल 5 राउंड बनाए हैं और 3 राउंड के बाद में आर्म होल निकाला है। चोली के एंड में हमारे पास 25 डबल क्रोशिया मिलते हैं और घेरे के लिए हम 24 डबल क्रोशिया ही यूज़ करेंगे। अब हम इसका घेरा स्टार्ट करेंगे। घेरा स्टार्ट करने के लिए हम स्लिप स्टिच से आर्म होल तक आ गए हैं। अब यहाँ से हम अपना घेरा स्टार्ट करेंगे।
घेरा स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हम चेन बनाएंगे, 1, 2 और 3, 3 चेन, ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। इसी चेन में हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे तो कुल 2 हो गए। नेक्स्ट चेन के अंदर 2 डबल क्रोशिया, 1 और इसी चेन में एक और बना दिया। नेक्स्ट चेन में फिर से 2 बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, 1 और 2। यानी इस राउंड में हम हर चेन के अंदर 2-2 बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चोली के एंड में 25 डबल क्रोशिया थे, लेकिन हमने 24 डबल क्रोशिया को ही यूज़ करना है। राउंड को पूरा करते हैं। देखिए राउंड हमने कंप्लीट कर लिया, लास्ट में आ गए। अब यहाँ 1, 2 और 3 थर्ड चेन के अंदर हम स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन करेंगे। नेक्स्ट राउंड के लिए हमने एक चेन बनाई। अब यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, तो एक चेन ली और इसके नीचे जो ये 3 की चेन है इसी को हम उठाएंगे, धागा लिया और इस चेन के नीचे से क्रोशिया हुक ले जाते हुए धागा लेकर आएंगे और यहाँ पर एक फ्रंट पोस्ट बना देंगे। इस तरह से हमारा फ्रंट पोस्ट बना। नेक्स्ट डबल क्रोशिया की चेन पर हमने सिंपल डबल क्रोशिया बनाना है। नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है यानी 2 डबल क्रोशिया में से फर्स्ट डबल क्रोशिया को हमने फ्रंट पोस्ट बनाना है। यहाँ पर हमने फ्रंट पोस्ट बनाया और नेक्स्ट डबल क्रोशिया की चेन के अंदर सिंपल डबल क्रोशिया बनाया। नेक्स्ट डबल क्रोशिया पे इसको उठाते हुए हम फ्रंट पोस्ट बना देंगे और नेक्स्ट पर सिंपल डबल क्रोशिया, यानी जो हमने ये 2-2 डबल क्रोशिया बनाए हैं उसमें से फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया पे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और सेकंड वाले पर सिंपल डबल क्रोशिया। तो नेक्स्ट डबल क्रोशिया को उठाते हुए यहाँ पर फ्रंट पोस्ट बनाया, नेक्स्ट पर सिंपल डबल क्रोशिया। इसी तरह से हम ये राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। इस राउंड को भी हमने कंप्लीट कर लिया। लास्ट में हमने एक फ्रंट पोस्ट बनाया और फ्रंट पोस्ट के बाद एक सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ फ्रंट पोस्ट के ऊपर की चेन में देखिए, यहाँ पर फ्रंट पोस्ट के ऊपर की चेन में हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। फिर से नेक्स्ट राउंड के लिए हम एक चेन बनाएंगे। एक चेन बनाने के बाद फ्रंट पोस्ट को उठाते हुए फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ फ्रंट पोस्ट को उठाएंगे, उसके नीचे की चेन को नहीं उठाएंगे। तो यहाँ फ्रंट पोस्ट पे हमने फ्रंट पोस्ट बना दिया। देखिए इस राउंड में फ्रंट पोस्ट के बाद हमने एक डबल क्रोशिया बनाया था, एक सिंपल डबल क्रोशिया बनाया था, लेकिन इस राउंड में हम इंक्रीज़ करेंगे तो यहाँ पर एक की जगह 2 कर देंगे। तो इसी डबल क्रोशिया के ऊपर हम इसी की चेन में, तो इसी डबल क्रोशिया पे हम इंक्रीज़ करेंगे। यहाँ पर 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया और इसी चेन में एक बार और बना देंगे, तो यहाँ 2 हो गए। नेक्स्ट जो फ्रंट पोस्ट है इस फ्रंट पोस्ट को उठाते हुए हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। नेक्स्ट जो एक डबल क्रोशिया है उस डबल क्रोशिया पे इंक्रीज़ करते हुए 2 बनाएंगे, एक और सेम प्लेस पर एक और, फ्रंट पोस्ट पर front post. Next double crochet पे इंक्रीज़ करते हुए 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे, फ्रंट पोस्ट पर फ्रंट पोस्ट और नेक्स्ट पर इंक्रीज़, एक और इसी जगह पर एक और। राउंड कंप्लीट करेंगे। यहाँ राउंड हमारा कंप्लीट हो गया। लास्ट में हमने इंक्रीज़ करते हुए 2 डबल क्रोशिया बनाए हैं और फ्रंट पोस्ट के ऊपर की चेन के अंदर स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन कर देंगे। नेक्स्ट राउंड के लिए फिर से हम एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद फ्रंट पोस्ट को उठाते हुए फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इसके नीचे की चेन को नहीं उठाएंगे, सिर्फ फ्रंट पोस्ट को उठाकर यहाँ पर फ्रंट पोस्ट पर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। नेक्स्ट डबल क्रोशिया पर एक बार डबल क्रोशिया बनाया और जो सेकंड डबल क्रोशिया है उस पर हम इंक्रीज़ करेंगे। यहाँ पीछे हमने 2 डबल क्रोशिया थे, अब यहाँ 3 करेंगे, तो ये सेकंड वाले पर इंक्रीज़ करते हुए 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ देखिए 3 हो गए। फ्रंट पोस्ट, फ्रंट पोस्ट के बाद एक डबल क्रोशिया और उसके बाद इंक्रीज़ करते हुए 2, तो कुल यहाँ 3 हो गए। नेक्स्ट फ्रंट पोस्ट को उठाते हुए फ्रंट पोस्ट बना दिया और यहाँ जो 2 डबल क्रोशिया है इनको हम 3 करेंगे। तो सबसे पहले वाले पर एक बार बनाया, नेक्स्ट पर इंक्रीज़ करते हुए हम 2 डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और इसी जगह पर एक और, 3 हो गए। फ्रंट पोस्ट पर फ्रंट पोस्ट बनाया, नेक्स्ट 2 पर 3 बनाएंगे, एक और नेक्स्ट वाले पर 2, यानी हमें फ्रंट पोस्ट से ठीक पहले वाले डबल क्रोशिया पे इंक्रीज़ करना है, एक और नेक्स्ट पर 2, और इसके बाद हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे।
देखिए फ्रंट पोस्ट से ठीक पहले वाले पर हमें इंक्रीज़ करते हुए 2 डबल क्रोशिया बना देने हैं और यहाँ से देखेंगे तो फ्रंट पोस्ट के बाद में जो लास्ट डबल क्रोशिया है उस पर इंक्रीज़ करेंगे। हर राउंड में इसी तरह से करेंगे। यहाँ पर हमने 3 बनाए, नेक्स्ट में 4 हो जाएंगे और उससे नेक्स्ट में 5 हो जाएंगे। तो टोटल हम 6 राउंड बनाएंगे। अभी 1, 2, 3 और 4 राउंड हो गए। फोर्थ राउंड चल रहा है और 6 राउंड कंप्लीट करके बताती हूँ आपको। तो देखिए हमने ये राउंड कंप्लीट करके घेरा तैयार कर लिया है। स्लिप स्टिच से हम राउंड को ज्वाइन कर देंगे और एक चेन लेकर धागा कट कर देते हैं। ये हमारा घेरा रेडी हो गया है। मैंने इसमें 1, 2, 3, 4, 5 और 6 राउंड बनाए हैं और 6th round में हमारे पास देखिए यहाँ पर हमने फ्रंट पोस्ट बनाया है और फ्रंट पोस्ट के बाद 1, 2, 3 और लास्ट वाला जो डबल क्रोशिया है उस पर हमने इंक्रीज़ करते हुए 2 बनाए हैं। तो 1, 2, 3, 4 और 5 डबल क्रोशिया हो गए। उसके बाद में फिर से फ्रंट पोस्ट है और फ्रंट पोस्ट के बाद में 5 डबल क्रोशिया है। इस तरह से ये घेरा हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। बॉर्डर बनाने के लिए जहाँ पर हमने स्लिप स्टिच किया था और राउंड को ज्वाइन किया था जहाँ पर हमने, वहीं पर हम धागा अटैच करेंगे। स्लिप स्टिच से हमने धागा ज्वाइन किया। अब यहाँ पर 1, 2 और 3, 3 चेन बनाई। ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। नेक्स्ट चेन के अंदर अब हमें कोई भी फ्रंट पोस्ट नहीं बनाना है। नेक्स्ट चेन में हमने एक डबल क्रोशिया बनाया। नेक्स्ट चेन में हमने फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाया। तो हमने यहाँ पर कुल 3 डबल क्रोशिया बना लिए, एक 3 की चेन और 2 डबल क्रोशिया। अब 1 और 2 चेन लेंगे। 2 चेन लेने के बाद नीचे देखिए यहाँ पर एक चेन को हम स्किप करेंगे। एक चेन स्किप की और नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाया, एक, नेक्स्ट में फिर से एक बार और नेक्स्ट चेन में फिर से एक बार। फिर से हम 2 चेन लेंगे। 2 चेन लेने के बाद नीचे एक चेन को स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाया, नेक्स्ट में फिर से एक बार, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, 3 डबल क्रोशिया हो गए। फिर हम 1 और 2, 2 चेन लेंगे और यहाँ एक चेन स्किप करके नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बना देंगे।
देखिए हमने 3 डबल क्रोशिया, फिर उसके बाद 2 चेन, 2 चेन बनाकर एक चेन स्किप करने के बाद फिर से हमने 3 बार डबल क्रोशिया बनाए, फिर 2 चेन लेकर एक चेन स्किप करते हुए फिर 3 डबल क्रोशिया बनाए। इसी तरह से इस पूरे राउंड को हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये राउंड हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। अब देखिए 2 चेन बनाने के बाद यहाँ एक चेन को स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनाया, नेक्स्ट चेन में फिर से एक बार डबल क्रोशिया, यानी कुल हमने 3 डबल क्रोशिया बना लिए। फिर से 1 और 2, 2 चेन लेंगे और यहाँ पर एक चेन स्किप की है और नेक्स्ट जो हमने 3 की चेन बनाई थी वहाँ पर 1, 2 और 3, थर्ड चेन के अंदर स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन कर देंगे और एक चेन लेकर धागा कट कर देते हैं यहाँ पर। फिर से हम अपना येलो कलर ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर जो हमारी 2 की चेन है वहाँ पर हम धागा ज्वाइन करेंगे और 1, 2 और 3, 3 चेन लेंगे। ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। इसी चेन के अंदर हम 2 डबल क्रोशिया और बनाएंगे, 1 और 2। तो एक हमारी 3 की चेन हो गई और 2 डबल क्रोशिया हो गए, तो कुल 3 हो गए। 3 डबल क्रोशिया बनाने के बाद 1 और 2, 2 चेन बनाएंगे। 2 चेन बनाने के बाद इसी जगह में यानी इसी स्पेस में हम 3 बार डबल क्रोशिया और बनाएंगे, 1, 2, 3, 3 बार डबल क्रोशिया बना लिए। उसके बाद हम बनाएंगे एक चेन। एक चेन बनाने के बाद नेक्स्ट जो 2 की चेन का स्पेस है यहाँ पर एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर से हम एक चेन लेंगे और नेक्स्ट स्पेस के अंदर ये जो अगला 2 की चेन का स्पेस है यहाँ पर हम 3 डबल क्रोशिया बनाएंगे, 1, 2, 3, 3 डबल क्रोशिया हो गए। 3 डबल क्रोशिया के बाद 2 चेन बनाएंगे। 2 चेन बनाकर इसी जगह पर हम 3 बार डबल क्रोशिया और बना देंगे, 1, 2, 3। फिर से हम एक चेन लेंगे। एक चेन लेने के बाद नेक्स्ट स्पेस के अंदर एक डबल क्रोशिया बना देंगे। डबल क्रोशिया के बाद फिर से एक चेन ली। एक चेन लेने के बाद नेक्स्ट स्पेस में इसी तरह से 3 डबल क्रोशिया, इसी जगह पर फिर से 3 डबल क्रोशिया। इसी तरह से पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेते हैं। इस राउंड के लास्ट में आ गए हम। यहाँ पर एक चेन बनाएंगे। एक चेन बना लेने के बाद नेक्स्ट जो 2 की चेन का स्पेस है वहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद फिर से एक चेन बनाई, एक चेन बनाकर यहाँ अब हम राउंड को ज्वाइन करेंगे। 1 2 और 3, थर्ड चेन के अंदर हमने इस राउंड को स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दिया। कि इस तरह से हमारा पैटर्न तैयार हुआ है। नेक्स्ट राउंड के लिए हम फिर से यहाँ पर 1 2 और 3, 3 चेन बनाई। ये 3 हमारी फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट हो गया। उसके बाद हमने एक चेन और बनाई, तो कुल हमने यहाँ पर 4 चेन बनाई। अब नेक्स्ट चेन जो है, नेक्स्ट चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से हमने एक चेन बनाई और नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाया। फिर से हमने एक चेन बनाई और ये जो स्पेस है वहाँ पर भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाया। फिर एक चेन बनाई और नेक्स्ट चेन के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाया। फिर एक चेन और नेक्स्ट डबल क्रोशिया पर डबल क्रोशिया, एक चेन और नेक्स्ट डबल क्रोशिया पर डबल क्रोशिया। यहाँ तक आने के बाद फिर हम एक चेन लेंगे और ये जो डबल क्रोशिया था इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसे हमने इस तरह से ज्वाइन कर दिया। फिर से हम एक चेन लेंगे और यहाँ जो फर्स्ट डबल क्रोशिया है इस फर्स्ट डबल क्रोशिया पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक चेन, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, एक चेन, नेक्स्ट डबल क्रोशिया पे एक डबल क्रोशिया, फिर से एक चेन और इस दो की चेन के अंदर भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक चेन, नेक्स्ट चेन पर एक डबल क्रोशिया, एक चेन ली, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन लेंगे और नेक्स्ट डबल क्रोशिया पर एक डबल क्रोशिया और एक चेन लेंगे। एक चेन लेने के बाद यहाँ जो सिंगल डबल क्रोशिया है, यहाँ जो एक डबल क्रोशिया है, इस एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से पैटर्न बनता जाएगा हमारा। फिर से एक चेन लेंगे और हर डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और हर डबल क्रोशिया के बाद एक चेन लेंगे।
इस 2 की चेन के स्पेस में भी हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन लेंगे। और एक चेन लेकर इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बना देंगे। इसी तरह से राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। इस राउंड को हमने कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए लास्ट में आ गए इसके हम। अब यहाँ पर सिंगल क्रोशिया से हमने ज्वाइन किया, उसके बाद एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद नेक्स्ट जो हमने डबल क्रोशिया बनाए थे उसकी चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, नेक्स्ट डबल क्रोशिया पे एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, नेक्स्ट डबल क्रोशिया पे एक डबल क्रोशिया, एक चेन ली। अब हम यहाँ पर 2 की चेन पर आ गए हैं। यहाँ पर भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन, नेक्स्ट पर डबल क्रोशिया। इसी तरह से हम हर डबल क्रोशिया पर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन लेते जाएंगे। फिर एक चेन ली और यहाँ जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हम सिंगल क्रोशिया से इसे ज्वाइन करेंगे और एक चेन लेंगे। जहाँ से हमने राउंड स्टार्ट किया था वहाँ पर हमने 3 की चेन बनाई थी, वहाँ 3 की चेन में थर्ड चेन के अंदर स्लिप स्टिच बनाते हुए इसे ज्वाइन कर देंगे और एक चेन लेकर धागा कट कर देते हैं। फिर से हम रेड कलर का धागा ज्वाइन करेंगे जहाँ पर हमने ज्वाइन किया था। ये देखिए हमने यहाँ जो डबल क्रोशिया बनाए थे, डबल क्रोशिया के बाद में एक चेन ली थी, फिर डबल क्रोशिया, फिर एक चेन ली थी। तो यहाँ जो फर्स्ट डबल क्रोशिया यानी जो 3 की चेन ली थी उसके बाद के स्पेस के अंदर हम धागा ज्वाइन करेंगे। देखिए यहाँ हमने धागा ज्वाइन किया, फिर इसी जगह पर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया बना लेने के बाद 1, 2 और 3, 3 चेन बनाएंगे। यहाँ पर हम पर्ल स्टिच बनाएंगे। फिर यहाँ से 3 चेन बनाने के बाद यहाँ जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाए थे इसके 2 धागों को उठाते हुए फिर से एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से पर्ल बन जाता है और नेक्स्ट स्पेस के अंदर इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देते हैं। फिर से 1, 2 और 3, 3 चेन बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया के 2 धागों को उठाते हुए यहाँ फिर से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट स्पेस के अंदर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। अब हम यहाँ सेंटर में आ गए हैं, दो पर्ल हमने बनाएंगे, दो पर्ल हमने बना लिए हैं और थर्ड पर्ल के लिए हम 5 बार चेन लेंगे। 1, 2, 3, 4 और 5। 5 चेन लेने के बाद फिर से उसी तरह से सिंगल क्रोशिया के दो धागों को उठाते हुए यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे और नेक्स्ट स्पेस के अंदर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो ये पर्ल हमारा बड़ा साइज़ का बन गया। फिर 1, 2 और 3, 3 चेन ली और यहाँ सिंगल क्रोशिया के दो धागों को उठाते हुए सिंगल क्रोशिया बनाया, नेक्स्ट स्पेस में ज्वाइन किया, फिर से 1, 2 और 3, 3 चेन बनाई और यहाँ पर पर्ल बना दिया और नेक्स्ट स्पेस के अंदर हमने इसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर दिया। तो देखिए इस तरह से हमारे दो इस तरफ, दो इस तरफ और बीच का पर्ल बड़ा साइज़ का बन गया। अब हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे तो 1 और 2, दो बार धागा लपेटा है अपने क्रोशिया पर और यहाँ जो हम जहाँ वर्क कर रहे हैं उसके ठीक नीचे का डबल क्रोशिया है, रेड कलर वाली जो रो है वहाँ पर फर्स्ट डबल क्रोशिया को उठाते हुए इसके नीचे से धागा लिया और पहले दो, फिर दो और फिर उसके बाद दो धागों को निकाल दिया। तो इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बन गया हमारे। इसी तरह से फिर से हम क्रोशिया पे दो बार धागा लपेटेंगे और इस बार ये नेक्स्ट जो 3 डबल क्रोशिया है उसके लास्ट वाले डबल क्रोशिया के नीचे से, यहाँ पर देखिए इस लास्ट वाले डबल क्रोशिया के नीचे से धागा निकाल के लाएंगे। पहले दो धागे निकालें, फिर दो और फिर दो, इस तरह से हुआ। फिर उसी तरह से फर्स्ट डबल क्रोशिया के बाद येलो वाली जो रो है उसके फर्स्ट डबल क्रोशिया के बाद के स्पेस के अंदर हम सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद 1, 2 और 3, 3 चेन ली और उसी तरह से हमने पर्ल स्टिच बनाना है। सिंगल क्रोशिया के दो धागों को हमने उठाया और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना दिया और नेक्स्ट स्पेस के अंदर सिंगल क्रोशिया से ही ज्वाइन कर दिया। फिर से 1, 2 और 3, 3 चेन बनाई और पर्ल स्टिच बनाया और नेक्स्ट में ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ सेंटर में आ गए हैं। सेंटर में हमें बड़ा पर्ल बनाना है, उसके लिए 1, 2, 3, 4 और 5।
5 चेन बनाई हमने और यहीं पर से सिंगल क्रोशिया के 2 धागों को उठाया और यहाँ सिंगल क्रोशिया बना दिया और नेक्स्ट स्पेस के अंदर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर दिया। फिर से 1, 2 और 3। देखिए हमने 5 पर्ल बना लिए। अब यहाँ फिर से हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। उसके लिए क्रोशिया पे 2 बार धागा लपेटा और यहाँ फर्स्ट डबल क्रोशिया को उठाएंगे, नीचे वाली रो के फर्स्ट डबल क्रोशिया को उठाएंगे और यहाँ पर धागा निकाला, पहले 2, फिर 2 और फिर 2। फिर से 2 बार धागा लपेटा क्रोशिया हुक पे और इस बार बाद का यानी 3 डबल क्रोशिया के लास्ट वाले डबल क्रोशिया के नीचे से धागा लिया और यहाँ पर ट्रिपल क्रोशिया बना देंगे। फिर से हम यहाँ फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया है येलो वाला, उसके बाद के स्पेस के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये पैटर्न बनना शुरू हुआ है। इसी तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए हमने राउंड कंप्लीट कर लिया और इसके लास्ट में आ गए हैं। अब यहाँ हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ट्रिपल क्रोशिया बनाने के लिए क्रोशिया हुक पे हमने 2 बार धागा लपेटा और यहाँ फर्स्ट डबल क्रोशिया को उठाया, इसके नीचे से धागा निकाला और पहले 2 धागे निकाले, फिर 2 और फिर 2। फिर से हमने क्रोशिया पे 2 बार धागा लपेटा और यहाँ पर लास्ट वाला डबल क्रोशिया है यानी ये 3 का जो है, 3 में से पहले फर्स्ट का लेंगे और फिर नेक्स्ट 3 डबल क्रोशिया के लास्ट के डबल क्रोशिया को उठाते हुए यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। ट्रिपल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ पर स्लिप स्टिच से हम इस राउंड को ज्वाइन कर देंगे और एक धागा लेकर यानी एक चेन लेकर हम धागा कट कर देंगे।
तो देखिए ड्रेस कंप्लीट हो गई है और इसकी चोली की किनारी भी मैंने बना दी। बहुत सुंदर और बहुत प्यारी ड्रेस बनकर तैयार हुई है। इसे आप किसी भी साइज़ में बना सकती हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। और यदि आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। और कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching. Radhe Radhe.